हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका learning with Gautam YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं class 12th home science के यानी कि गृह विज्ञान के इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर को, जिसमें कि हम homescience के लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर को आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। आज का वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में उन्हीं प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसी में से कई सारे क्वेश्चन आपको डायरेक्ट बोर्ड एग्जाम में भी देखने को मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है हमारा कि विटामिन क्या है। आप लोग कई बार सुने होंगे vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, लेकिन ये विटामिन होता क्या है? विटामिन क्या होता है? तो विटामिन शरीर के विभिन्न रोगों से सुरक्षा प्रदान करता है। ये जो विटामिन होता है ना, ये विटामिन हमारे शरीर को विभिन्न रोगों से यानी कि अलग अलग तरीके के बीमारी से हमारे शरीर को सुरक्षा प्रदान करता है। कौन? तो विटामिन। तथा शरीरों को रोगे, रोगों से लड़ने की क्षमता भी प्रदान करता है, यानी कि हमारा शरीर है वो हर एक बीमारी से लड़ सके, इस ये जो क्षमता होता है वो क्षमता कौन प्रदान करता है? तो विटामिन ही प्रदान करता है। शरीर के उत्तम स्वास्थ्य के लिए यह आवश्यक होते हैं। शरीर के यानी कि हमारे पूरे बॉडी के उत्तम स्वास्थ्य के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए ये जो विटामिन होता है यह आवश्यक होते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन आप है और आप लोग को सिंपल वे में याद रखना है, अपने मन से बना करके आप लोग एग्जाम में लिखिएगा, क्योंकि इस तरह से आप लोग जो इसमें बता रहे हैं सेम टू सेम ऐसे नहीं लिखना है। आप लोग सिर्फ इसमें समझ जाइए और अपने मन से बना करके आप लोग एग्जाम में लिखिएगा कि विटामिन क्या होता है। तो विटामिन जो होता है ये शरीर को विभिन्न रोगों से या फिर अलग अलग प्रकार के रोगों से लड़ने के लिए सुरक्षा प्रदान करता है। विटामिन जो होता है शरीर को तथा शरीर को रोगों से लड़ने की क्षमता भी प्रदान करता है और शरीर के उत्तम स्वास्थ्य के लिए या फिर शरीर के अच्छे स्वास्थ्य के लिए ये जो विटामिन होता है ये आवश्यक होता है। सिंपल सा क्वेश्चन और सिंपल में आपको लिखना है। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मौद्रिक आय क्या है, यानी कि मनी इनकम क्या है। तो परिवार के सभी सदस्यों को एक निश्चित समय में कार्य करने के बाद जो मुद्रा के रूप में जो आय प्राप्त होता है उसे ही मौद्रिक आय कहते हैं। तो परिवार में आपके जितने भी सदस्य होंगे, जैसे कि आपके परिवार में 5 सदस्य अगर हैं और सभी सदस्य के जो जितने भी इनकम होता है एक महीने में, और इनकम को मिला दे और सभी इनकम को मिला करके, जैसे एक सदस्य कमाता है कोई 2000, कोई 3000, कोई 4 5 ऐसे मिला दे और सभी का मिला करके अगर 15,000 पुरता है, 20,000 पुरता है, 25,000 जो भी पुरता है, जो लास्ट मंथ में एक आय जो होता है वही होता है मौद्रिक आय। सिंपल सा क्वेश्चन है कि मौद्रिक आय क्या है। तो परिवार के सभी सदस्यों को एक निश्चित समय में कार्य करने के बाद जो मुद्रा के रूप में जो आय प्राप्त होता है यानी कि जो आमदनी प्राप्त होता है उसे ही हम मौद्रिक आय कहते हैं। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि गृह विज्ञान शिक्षा के लाभ क्या क्या हैं। गृह विज्ञान यानी कि homescience जो आप पढ़ते हैं, गृह विज्ञान शिक्षा, इसके लाभ क्या क्या होते हैं। तो गृह विज्ञान विषय में आहार एवं पोषण, स्वास्थ्य, सफाई व शिशु कल्याण आदि का वैज्ञानिक ज्ञान दिया जाता है। गृह विज्ञान पढ़ने से क्या क्या ज्ञान मिलता है? तो गृह विज्ञान पढ़ने से हर एक विषय के बारे में, आहार के बारे में, पोषण के बारे में, स्वास्थ्य के बारे में, सफाई के बारे में, शिशु कल्याण के बारे में यानी कि बच्चों के कल्याण के बारे में आदि, यानी कि और भी कई चीज़ों के बारे में वैज्ञानिक तरीके से हमें ज्ञान दिया जाता है, जिससे व्यक्ति प्रतिदिन के प्रत्येक कार्यों को वैज्ञानिक रूप से कर सकता है। यानी कि गृह विज्ञान जो होता है इसमें हमें अच्छे ढंग से बताया जाता है सभी चीज़ों के बारे में। जैसे गृह विज्ञान के बारे में बताया जाता है कि कैसे हम स्वास्थ्य को अच्छे से रख सकते हैं, सफाई किस तरह से करेंगे, शिशु कल्याण किस तरह से करेंगे, पोषण किस तरह से अच्छा रख सकते हैं, आहार किस तरह का करेंगे, ये सब हमें किसमें बताया जाता है? तो ये सब हमें बताया जाता है गृह विज्ञान में। और ये, ये भी वैज्ञानिक तरीके से बताया जाता है, वैज्ञानिक ढंग से बताया जाता है गृह विज्ञान पढ़ने से। समझ गए? यही सब होता है गृह गृह विज्ञान शिक्षा के लाभ। समझ गए, ये सब होता है, ये सब अपने मन से आप लोग बना करके लिख सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन है हमारा, और देखिए आप लोग के लिए पीडीएफ तैयार कर दिए। पीडीएफ ऑलरेडी कई सारे बच्चे जो हैं वो ले चुके हैं, आप लोग भी चाहें तो आप लोग भी पीडीएफ ले सकते हैं। इस ये जो दस सब्जेक्ट है, इस दसों सब्जेक्ट का पीडीएफ तैयार हो चुका है और दस में से ही आपका कोई पांच सब्जेक्ट हो सकता है। तो पांच सब्जेक्ट आपका कुछ भी हो सकता है, जैसे Hindi, history, political science, English, geography, music, home science, psychology, sociology और इकोनॉमिक्स। इसी दस में से आप लोग के लिए भी पांच सब्जेक्ट कुछ कोई होगा और आप लोग भी चाहें तो इस पांचों सब्जेक्ट का पीडीएफ ले सकते हैं, जिसमें कि आपको ऑब्जेक्टिव मिलेगा और सब्जेक्टिव मिलेगा और पांचों सब्जेक्ट का मिलेगा। और इसका प्राइस जो है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये है। पच्चीस रुपये इसलिए ताकि हर एक बच्चा इसको अफोर्ड कर सके, हर एक बच्चा इस पीडीएफ को ले सके, किसी के पास कोई ऐसा एक्सक्यूज नहीं रहे कि वो पीडीएफ को नहीं ले सकता। समझ गए आप लोग लेना किस तरह से पीडीएफ, तो ये देखिए नंबर है seven nine zero three eight two zero eight nine one. इस नंबर पर आप लोग फोनपे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर सकते हैं और उसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप लोग इसी नंबर के व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा और अपना सब्जेक्ट बता दीजिएगा, आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगा। और आप लोग को बता दिए कि पीडीएफ में आप लोगों को ऑब्जेक्टिव मिलेगा और सब्जेक्टिव मिलेगा और पांचों सब्जेक्ट का मिलेगा। जैसे आप लोग homescience का लेते हैं तो homescience में आपको सात सौ क्वेश्चन मिलेंगे और उसके बाद लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न मिलाकर के सौ क्वेश्चन रहेंगे। अगर आप लोग इतना कर लेते हैं तो निन्यानवे परसेंट जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे वो यहीं से रहेंगे। homescience में सात सौ क्वेश्चन मिलेगा। फिर इस तरह से अगर आप लोग पॉलिटिकल साइंस का लेते हैं तो उसमें पाँच सौ क्वेश्चन ही मिलेगा। अब पूछेगा इस तरह से क्यों कि इसमें पाँच सौ इसमें सात सौ क्वेश्चन, तो इसलिए है क्योंकि पॉलिटिकल साइंस में एक फिक्स टॉपिक रहता है कि इस टॉपिक से इतना ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। लेकिन homescience में क्या रहता है कि अलग अलग टॉपिक से अलग अलग तरीकों से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए, उन सभी प्रश्नों को इसमें ऐड कर दिए तो आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं। ऑलरेडी कई सारे बच्चे इस पीडीएफ को ले चुके हैं, आप भी चाहें तो ले सकते हैं। पीडीएफ सिर्फ दाम जो है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये, ताकि हर एक बच्चा इसको ले सके। आप भी ले सकते हैं इस नंबर पर मैसेज करके। अब चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा कि पीयूष ग्रंथि क्या होता है। पीयूष ग्रंथि कई बार आप लोग सुने होंगे, लेकिन ये पीयूष ग्रंथि होता क्या है? तो पीयूष ग्रंथि जो होता है एक अंतःस्रावी ग्रंथि होता है, जिसका आकार जो होता है पीयूष ग्रंथि का आकार वो एक मटर के दाने के जैसा होता है। मटर का दाना आप लोग देखे होंगे, उसी के जैसा आकार होता है पीयूष ग्रंथि का। इसे मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। कई बार आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में देखे होंगे पूछा जाता है कि मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं, तो पिट्यूटरी ग्लैंड को यानी कि पीयूष पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं। पीयूष विकार होने का मतलब होता है हार्मोन्स का बहुत या फिर अधिक होना या फिर कम हो जाना। याद रखिएगा पीयूष ग्रंथि क्या होता है, तो पीयूष ग्रंथि जो होता है एक अंतःस्रावी ग्रंथि होता है जिसका आकार जो होता है एक मटर के दाने के जैसा होता है। और पीयूष ग्रंथि को ही हम लोग क्या कहते हैं, तो मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। और पीयूष विकार होने का मतलब क्या होता है, हार्मोन का बहुत अधिक होना हो जाना या फिर बहुत कम हो जाना। सिंपल सा क्वेश्चन और सिंपल में मैं आप लोगों को बता रहे हैं ताकि आप लोगों से अच्छे तरीके से समझ सके और अच्छे तरीके से आपको याद भी हो जाए, बार बार इसको पढ़ने का जरूरत नहीं हो। और इसका पीडीएफ लेने के लिए आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group का लिंक मिलेगा, वहां से आप लोग WhatsApp Group में ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। समझ गए। और इस पीडीएफ को लेने के लिए आप लोग को सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये ही पे करना है, और वो भी इसलिए ताकि हर एक बच्चा इसको ले सके। इसका पीडीएफ का प्राइस ज़्यादा भी रख सकते थे, लेकिन आप लोग के लिए इस पीडीएफ का प्राइस पच्चीस रुपये रखें ताकि हर एक बच्चा इसको ले सके। और ये अगर आप लोग ले लेते हैं, इसी में आप लोग का सब कुछ ऐड हो जाएगा, इसी में आप लोग का पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। पांचों सब्जेक्ट का पीडीएफ मिलेगा, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों मिलेगा। समझ गए। इसको आप लोग जरूर ले लीजिएगा। और ये पीडीएफ जो अभी बता पढ़ा रहे हैं, इसका पीडीएफ लेने के लिए आप लोग WhatsApp Group में ज्वाइन हो जाएगा, वहीं पर WhatsApp Group में आप लोग को इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा, वो भी फ्री में ही।
अगला क्वेश्चन है हमारा कि टेटनस रोग क्या होता है। टेटनस रोग जो होता है वो क्या होता है? तो यह रोग अधिकतर जंग लगे धातु के टुकड़ों पर गिरकर चोट लगने के कारण होता है। ऐसा कोई धातु जिसमें कि जंग लगा होता है उस पर गिरकर अगर हमें चोट लग जाती है तो ये रोग हमें हो सकता है। धूल मिट्टी के साथ भी टेटनस के जीवाणु चिपक जाते हैं, या फिर ये रोग कैसे होता है, धूल या फिर मिट्टी के साथ भी टेटनस के जो जीवाणु होते हैं वो चिपक जाते हैं। यदि रोगी को तत्काल टेटनस का इंजेक्शन न लगाया जाए तो यह रोग हो जाता है। कई बार आप लोग देखे होंगे कि लोहा में चोट लग जाता है या फिर कैसी किसी भी ऐसे औजार से हमारा हाथ कट जाता है या फिर चोट लग जाता है तो हम लोग टेटनस का इंजेक्शन लेते हैं। वो इसलिए लेते हैं ताकि अगर हम नहीं लेंगे तो हमें टेटनस का रोग हो सकता है, अगर उसमें जंग लगा हो लोहा में तो। इस रोग के जीवाणु मांसपेशियों को अधिक प्रभावित करते हैं। ये जो टेटनस का रोग हो जाता है, इस रोग के जो जीवाणु होते हैं ये मांसपेशियों को अधिक प्रभावित करते हैं। याद रखिएगा, सिंपल सा क्वेश्चन है, टेटनस रोग क्या है? तो यह रोग अधिकतर जंग लगे धातुओं के टुकड़ों पर गिरकर चोट लगने के कारण होता है या फिर धूल मिट्टी के साथ भी टेटनस के जीवाणु चिपक जाते हैं। यदि रोगी को तत्काल टेटनस का इंजेक्शन न लगाया जाए तो यह रोग भी हो जाता है। याद रखिएगा, जिस रोगी को तो चोट लग जाएगा तुरंत किसी धातु पर गिरकर गिरकर गिर जाने के कारण चोट लग जाएगा, उससे क्या हो जाएगा, अगर इंजेक्शन नहीं लगाया जाएगा तत्काल में टेटनस का तो उससे यह रोग हो सकता है। सिंपल सा क्वेश्चन था। और ये जो रोग है ये जीवाणु मांसपेशियों को अधिक प्रभावित करता है। जो टेटनस जीवाणु होता है ये मांसपेशियों को अधिक प्रभावित करता है। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि अति पोषण से क्या समझते हैं? तो अत्यधिक आहार ग्रहण करने की पोषण की अवस्था है जिसमें कि मोटापा हो जाता है। अत्यधिक आहार ग्रहण करने की पोषण की वह अवस्था है जिससे मोटापा हो जाता है, उच्च रक्तचाप, पथरी तथा हृदय संबंधी अंदर अन्य रोग हो जाते हैं। अति पोषण क्या हो जाता है? अधिक खाना खा लेने से वजह से हमें क्या हो जाता है, मोटापा हो जाता है। और मोटापा की वजह से क्या हो जाता है कि उच्च रक्तचाप हो जाता है, पथरी हो जाता है और हृदय संबंधी रोग हो जाता है या फिर अन्य रोग भी हो जाता है, उसी को हम लोग अति पोषण कहते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है कि अति पोषण किसे कहते हैं? तो अत्यधिक आहार ग्रहण कर लेने के कारण, या फिर या लिख सकते हैं अपने तरीके से अपने भाषा में कि अत्यधिक भोजन कर लेने के कारण हमें अतिपोषण हो जाता है। अतिपोषण में क्या होता है? तो हमें मोटापा हो जाता है और मोटापा होने के कारण क्या होता है, उच्च रक्तचाप हो जाता है, पथरी हो जाता है और हृदय संबंधी अनेक रोग हो जाते हैं अतिपोषण के कारण। अब अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ता संरक्षण यानी कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन क्या है? उपभोक्ता संरक्षण क्या होता है? तो उपभोक्ता अपने हितों की रक्षा जिन तरीकों से कर सकता है उसे ही उपभोक्ता संरक्षण कहते हैं। यानी कि उपभोक्ता कौन होता है? तो जो भी कोई व्यक्ति कहीं पर कुछ सामान लेने जाता है, जैसे कि हम अभी पेन लेने के लिए कहीं दुकान पर जाएंगे तो हम क्या हुए, हम उपभोक्ता हुए। तो उपभोक्ता कौन होता है? तो आप लोग समझ गए कि जो भी कुछ सामान कोई खरीदने के लिए जाता है, जो ग्राहक होता है वही होता है उपभोक्ता। तो उपभोक्ता अपने हितों की रक्षा के लिए जिन तरीकों से का यूज कर सकता है उसी तरीका को हम क्या कर सकते हैं, तो उसी को हम उपभोक्ता संरक्षण कहते हैं। उपभोक्ता संरक्षण का अर्थ होता है उपभोक्ता के हितों की रक्षा। यानी उपभोक्ता संरक्षण का मतलब क्या हुआ? उपभोक्ता संरक्षण यानी उपभोक्ता जो होगा, यानी कि हम जो होंगे, अगर हम कहीं पर कुछ दुकान में सामान लेने के लिए गए तो अपने हितों की रक्षा करेंगे, उसी को हम कहेंगे उपभोक्ता संरक्षण।
उपभोक्ता संरक्षण के लिए उन्नीस सौ छियालीस छियासी में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम बनाया गया था। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब बनाया गया था? याद रखिएगा उन्नीस सौ छियासी में बनाया गया था। सिंपल सा क्वेश्चन था कि उपभोक्ता संरक्षण यानी कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन क्या है, तो उपभोक्ता अपने हितों की रक्षा के लिए जिन तरीकों का इस्तेमाल करता है उसे ही उपभोक्ता संरक्षण कहते हैं। अपने तरीके में आप लोग लिख सकते हैं। उपभोक्ता संरक्षण का अर्थ होता है उपभोक्ता के हितों की रक्षा, यानी कि जो उपभोक्ता होगा वो अपने हितों की रक्षा किस तरह से कर सकता है उसी को कहते हैं उपभोक्ता संरक्षण। और ये जो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम है ये उन्नीस सौ छियासी में बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, भोजन पकाने के क्या कारण है? तो भोगन भोजन पकाने के समय खाद्य पदार्थ के रंग, रूप, आकार तथा सुगंध का ठीक समायोजन भोजन को आकर्षक बनाता है और भूख को उत्तेजित करता है। भोजन को हम पकाते क्यों हैं, कच्चे क्यों नहीं खा जाते हैं? क्योंकि जैसे ही भोजन को पकाएंगे उसका जो स्वाद होगा, उसका जो कलर होगा वो अच्छे से आएगा और हमें भोजन करने में भी अच्छा लगेगा, इसीलिए हम भोजन को पकाते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन था कि भोजन पकाने के समय क्या होता है, उसके कारण क्या होते हैं, भोजन को क्या पकाते हैं? तो भोजन पकाने के समय खाद्य पदार्थ के रंग, रूप, आकार तथा सुगंध का ठीक समायोजन को ही हम भोजन कहते हैं। और वो भोजन को क्या बनाता है, भोजन पकाने से जो भोजन होता है वो आकर्षक बन जाता है और हमें भूख भी उत्तेजित हो जाती है, यानी हमारी भूख जो होती है वो भी बढ़ जाती है। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ से आप क्या समझते हैं? विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ, कई बार आप नाम सुने होंगे, लेकिन इससे आप क्या समझते हैं, ये क्या है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना 1948 ईस्वी में कुपोषण निवारण हेतु की गई थी। डब्ल्यू एच ओ की जो स्थापना है वो 1948 ईस्वी में की गई थी और क्यों की गई थी? तो कुपोषण का निवारण करने हेतु डब्ल्यू एच ओ की स्थापना की गई थी, जिसके के 148 देश सदस्य हैं, यानी कि कितने सदस्य जुड़े हुए हैं, कितने देश जो है वो जुड़े हुए हैं डब्ल्यू एच ओ से, तो 148 देश सदस्य जुड़े हुए हैं डब्ल्यू एच ओ से। इसके द्वारा भारत को 220 स्वास्थ्य योजनाओं के लिए सहायता प्रदान की गई है, यानी कि जो डब्ल्यू एच ओ है इसके द्वारा 220 स्वास्थ्य योजनाओं की सहायता प्रदान की गई है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा भारत को। 20 मेडिकल कॉलेज में नए विभाग खोलने के लिए 20 विजिटिंग प्रोफेसर भी भेजे गए थे। डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 20 मेडिकल कॉलेज में नए विभाग खोलने के लिए 20 विजिटिंग प्रोफेसर भी भेजे गए थे डब्ल्यू एच ओ के द्वारा भारत में। याद रखिएगा डब्ल्यू एच ओ क्या है, तो डब्ल्यू एच ओ जो यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन, और विश्व स्वास्थ्य संगठन की जो स्थापना है वो वर्ष 1948 में हुई थी। और क्यों हुई थी? तो कुपोषण का निवारण करने हेतु हुई थी। और इसमें 148 देश जो है वो सदस्य जुड़े हुए हैं और इसके द्वारा जो है भारत को 220 स्वास्थ्य योजनाओं के लिए सहायता प्रदान की गई है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। और इस जो डब्ल्यू एच ओ है इसके द्वारा 20 विजिटिंग प्रोफेसर भेजे गए थे मेडिकल कॉलेज में भारत में। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि अस्थायी दांत क्या है? तो बालक में 6 से 8 माह के बीच दांत निकलना प्रारंभ हो जाता है। जो छोटे बच्चे होते हैं उसमें 6 महीने से लेकर के 8 महीने के बीच दांत निकलना शुरू हो जाता है और 5 वर्ष से टूटने लगता है। इनकी संख्या 20 होती है। छोटे बच्चों में क्या होता है, जब वो बच्चा छोटा 6 महीने का रहता है या फिर 8 महीने का रहता है, उसी समय से उनका क्या होता है, दांत निकलना शुरू हो जाता है। और उनका जो दांत निकलता है 6 से 8 महीने के बीच में या फिर उसके बाद जो निकलते रहता है वो सब क्या होता है, 5 साल के बाद टूटने लगता है।
तो अस्थायी दांतों की तुलना में यह छोटे एवं गुणहीन होते हैं और इनकी जो संख्या रहता है, जो प-, पाँच वर्ष तक निकलते हैं, फिर पाँच वर्ष से कुछ ज़्यादा समय के बाद तक निकलते रहते हैं, उनकी संख्या बीस ही रहती है और ये बीसों दांत टूट जाते हैं और उनके बाद फिर नए दांत आते हैं। और अस्थायी दांतों की तुलना में ये छोटे और गुणहीन होते हैं, यानी कि जो पाँच वर्ष तक जो दांत निकलते हैं, छः वर्ष तक जो दांत निकलते हैं, वो क्या होते हैं, जो आपके बाद में दांत निकलेंगे उससे छोटे छोटे ये दांत होंगे और गुणहीन होंगे। समझ गए? ये छोटे अभी जो आपके दांत होंगे उससे छोटे रहेंगे, जिस समय आपका दांत टूटा होगा जो बचपन में, वो जो दांत रहा होगा उससे छोटे छोटे रहेंगे। समझ गए? सिंपल सा क्वेश्चन था और सिंपल में आप लोग को बताया। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ। और आप लोग को बता दिए कि पीडीएफ किस तरह से लेना है, इस नंबर पर आप लोग मैसेज करके इसका पीडीएफ ले सकते हैं। प्राइस इसका सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये और सिर्फ पच्चीस रुपये आप लोगों को पांचों सब्जेक्ट का ऑब्जेक्टिव भी मिलेगा, सब्जेक्टिव भी मिलेगा और पूरा आपका सिलेबस कंप्लीट करवा दिए। अगर आप लोग जितना पीडीएफ देंगे पांचों सब्जेक्ट का उतना पढ़ लेते हैं तो आपके एग्जाम में नाइन्टी नाइन परसेंट क्वेश्चन जो है इसी पीडीएफ से आप लोगों को देखने को मिलेगा। समझ गए? तो आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।